तो रिपिक्स इंडिया के यूटूब चैनल पर आपका फिटसर स्वागत है आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि यहां पर आप यह देख सकते हैं मेरे पास यह पैनल है जो कि LG कंपनी का है और दोस्तों इसके अंदर जो प्रॉब्लम है मैं आपको दिखायता हूं यह मैंने इसको फावर दिया है और यह आप देखेंगे किस तरह की प्रॉब्लम हरी है यह देख सकते हैं यह देखें तो दोस्तों यह जो प्रॉब्लम है यहां पर आप यह देख सकते हैं बिल्कुल गौर से अगर आप देखेंगे तो मैं आपको जूम करके दिखाता हूं यहां पर क्या है कि जो कॉफ है यह बर्न हो चुकी है और बर्न होने की वज़े से क्या है यहां पर जो है स्पार्किंग हो रही है यहां पर देख सकते हैं स्पार्किंग हो रही है सबी मुल्टे ड्रॉप आनी की वेज़े से आपका जो पिच्छर है आप दे सकते हैं लाइनिंग पार आ रहा है तो इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तो सबसे पहले हम बेक ब्लेड का भी सारा ले सकते हैं यहां पर आप पर देखने हैं यहां पर अल्ड़ी चांड कन रहा है तो चाण करने की वजह से पफादा को तो सबसे पहले अंगा है वнако फार देखनी कि सबसे पहले में इसको कट करके देखेंगे है जिए तो चलिए अदिखते अक्र इनिए आइग मैं पार निफेडिय। कि यहां पर मैं क्या करना उसको कि डिस्कनेक्ट कर दिया मैंने अभी क्या है कि डिस्कनेक्ट करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं यह मैंने कौफ को हलका सा करें टो चलिए डूस्तो अभी मैं आपको पावल लगा के दिखायता हूं कि जो पैणल की क्या कंडिशन और यहां यहां पर आप यह देख सकते है कि यह जोंपेनल है मेरा यह देखे बिल्कुल ओक्यों गोशुका है और यहां पर मैं आपको एक USB लगा के कोई भी एक video प्लेए करके दिखा देता हूं यहां पर आप यह देख सकते है कि जिए मेरा पैनल है वरकिंग कंडीशन में आचुगा है uh तो हम यहां पे आप यह देखर पिया कि यहां पही देख सकते हैं यह देखिए बिलकुल बर्किंग कंडिशन में आचुका मैं आपको लाइट बन करके बिल्कुल दिखा रहता हूं यह देखे बिलकुल ओके चल रहा है बिलकुल पैनल फास्सक्लास और तो इस तरीके से हम पैनल को रिपेर कर सकते हैं अगर आपकी कोफ बर्न हो जाती है तो इस तरीके सा आप कटिंग करके चेक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें थैंक यू फ्रेंट्स